मनावर विधान सभा गाव साततलाईव गंगाली के बीच नाले में तीन भुकम जैसे जोरदार धमाके हुए इसमें से पहला धमाका तो इतना जबरदस हा कि जिसकी आवाज सुनकर गाव के लोग घरों से बाहर आ गए और गाव में दहशत का महौल पैदा हो गया है ऐसा लग रहा है कि नर्मदा घाटी के आसपास रहने वाले सभी लोगों का भविश्य खत्रे में है मनावर विधान सभा में सरदार सरोवर का पानी ग्रामीनों को गुसने के बाद नर्मदा के आसपास के ग्रामीनों में जमीनी हलचल हो रही है ऐसा ही नर्मदा डू प्रभावित ग्राम एकल बारा में लगातार 187 से अधिक दिनों से इस प्रकार धमाके हो रही है लेकिन प्रशासन इस और ध्यान ही नहीं दे रहा जिससे यहां के लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है उसमें कुछ मेरी केत में एक मकान बनावा है उसमें कंपन हुआ था चदर बजय थे और मजदूर भगय थे और उसके बाद तीन हलके हलके और जटके आए थे चार बार मैसुस किया इस आवाज किसी थी मतलब को इसपोर्ट हुआ है या को जमीन के अंदर हल से आवाज दिए जमीन कंपन हुए है क्या नाम आपका मेरा नाम पुषत्तम जाठ है सब्तले करेवासी हुए क्या सुबह घटना गटी थी सब्सक्राइब बताए विश्वान आव जोर से आवाज हुई चदर बजने लगे और कहीं कंपन जैसा भी लगा लूकर से बाहर आ गये और गांगल जगा जगा ऐसा हो रहा है आपको लगता कि ये भुकम पर वी हो सकता पाणी बढ़ने के नलब भी बुकम को हो सकता है क्योंकि वो चदर बजे है लोग भाइबीट होगा निकले हैं उसके कारण ऐसा लगा था कि कुछ नहां कुछ हुआ है पिर उसके बाद देखा तो हहा ह कि पानी अपने आप जमिन से बुड़ुगरी दौरा बहार निकल रहा है अंदर बहार हो रहा है पानी कम वहा है पानी कम से कम दिया मानला पंदरा से बिस्विट पानी कम वहा है पानी के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइब शेर और सब्सक्राइब करें हैंने वाण